नमस्कार प्रभासाक्षी के शंक ध्वनी कारेक्रम में आप सभी का स्वागत है भगवान भोलेनाथ को महज सचे मन से याद करने से वह अपने भगतों से प्रसन हो जाते हैं यही कारण है कि शिवलिक पर भगत एक लोटा जल चढ़ा कर खुशाली की प्रातना करते हैं वहीं दूद के साथ अन्य चीजें भी शिवलिंग पर चढ़ाई जाती हैं वहीं अगर भगवान शिव की विधिविधान से पूजा अर्चना की जाए तो जातक को धन, संतान, ज्यान और मुक्ष की प्राप्ती होती हैं शिवलिंग पर कुछ खास चीजें अर्पित की जाती हैं इन चीजों का विशेश महत्व होता है और माननेता के अनुसार शिवलिंग पर काली मिर्च और काले तिल चढ़ाने से महादेव की खृपा बरस्ती है ऐसे पूरी होगी मनुकामना बता दे कि शिवलिंग पर काले तिल और काली मिर्च को अर्पित करना काफी शुब माना जाता है इसके लिए आप किसी भी दिन एक दाना काली मिर्च और साथ काले तिल शिवलिंग पर चढ़ा दे इसके बाद भगवान शिव के सामने अपनी मनुकामना बोले वेसे तो आप इस उपाई को कभी भी कर सकते हैं लिकिन मासिख शिवरातरी में उस उपाई को करना काफी कारगर माना जाता है जिन जातकों की कुनली में शनी, राहु और केतु अशुब स्थिति में विराजमान होते हैं उन लोगों को काले तिल का उपाए जरूर करना चाहिए। शिवलिंग पर काले तिल अर्पित करने से काल सर्प का दोश दूर होने के साथ ही शनी की साड़े साती और धैया के प्रभाव से भी राहत मिलती है। रोगों का नाश करने का उपाए। शिव पुरान में बताया गया है कि शिवलिंग पर काली मिर्च चढ़ाने से कई तरहा के रोगों का नाश होता है इसके लावा काली मिर्च चढ़ाने से जातक को सुक समर्धी की प्राप्ती भी होती है अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाए ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके